स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम देखने वाले हैं कक्षा छः के लिए विषय गणित का वार्षिक परीक्षा का इम्पोर्टेंट प्रश्न पत्र पेपर और इसका सॉल्यूशन। और ये ऐसे थ्री जो आपके चल रहे हैं या फिर आपके जो एनुअल एग्जामिनेशन है, आपके वार्षिक एग्ज़ाम के हैं, उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। इसको ज़रूर करके जाइए। हो सकता है आपको कुछ क्वेश्चन मिल जाए, हो सकता है आपको पेपर भी मिल जाए, तो कोई फिक्स नहीं है, लेकिन आप कर, करके ज़रूर जाइएगा, प्रैक्टिस भी होगी आपकी, और आपका अगर पेपर मिल गया तो आपके पूरे में से पूरे नंबर भी आ सकते हैं। तो स्टूडेंट चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से, जिसमें पहला प्रश्न है, एक समकोण क्या होता है? एक समकोण नब्बे डिग्री का कोण होता है, बी उत्तर हो जाएगा। बत्तीस और तिरपन के बीच में कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं? स्टूडेंट्स बत्तीस और तिरपन के बीच में कुल बीस पूर्ण संख्याएँ हैं। पंद्रह बट्टे उन्नीस को हर बारह के रूप में लिखने पर अंश क्या प्राप्त होगा स्टूडेंट्स? बीस प्राप्त होगा। अगला देखिए, बारह गुना पैंतीस चार सौ बीस होता है, ब उत्तर हो जाएगा बी। अगला है, सही विकल्प चुनना है। तीन गुना दो बट्टा तीन, तीन से तीन कट जाएगा, दो बच जाएगा स्टूडेंट, दो उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, दो गुना एक बटा छः, एक बटा तीन आ जाएगा। अगला देखिए, चार गुना तीन बटा चार, चार से चार गया तीन बच जाएगा, दो गुना एक बटा तीन, दो बटा तीन हो जाएगा। अगला है, विभिन्न अंकों वाली चार अंकों की सबसे छोटी संख्या बतानी है, तो एक जीरो दो तीन हो जाएगा उत्तर। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। छह भुजाओं वाला बहुभुज एक षड्भुज कहलाता है। अगला, वृत्त का प्रत्येक व्यास उसकी एक क्या होती है? जीवा होती है, जीवा उत्तर हो जाएगा। अगला है, सत्य असत्य बताएंगे। वृत्त के दो व्यास अवश्य ही प्रतिच्छेद करेंगे, बिल्कुल सत्य है। दो पूर्ण संख्याओं का योग हमेशा एक पूर्ण संख्या नहीं होता है, असत्य है। अगला है, शून्य सबसे छोटी प्राकृत संख्या है, असत्य हो जाएगा। एक न तो अभाज्य है न ही भाज्य है, बिल्कुल सत्य है। अगला देखिए, दो बट्टा सात का हमें भिन्न ज्ञात करना है जिसका हर क्या हो, तुल्य भिन्न ज्ञात करना है जो हर तिरसठ हो। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे तिरसठ आ जाएगा हर। तो स्टूडेंट सात का गुना नौ से करने पर हमें तिरसठ प्राप्त होता है, तो दो का गुना भी नौ से करना पड़ेगा तो अट्ठारह हो जाएगा उत्तर। तो अट्ठारह बट्टा तिरसठ हमारा क्या हो जाएगा, भिन्न हो जाएगा। अगला है संख्याओं को जोड़ना है, स्टूडेंट जोड़ेंगे क्या आ जाएगा, पाँच सौ चौंतीस दशमलव जीरो पाँच आठ। अगला देखिए स्टूडेंट्स, ज्ञात करना है। पहले गुना करेंगे दोनों को अलग अलग, फिर जोड़ देंगे। पहले गुना होता है हमेशा हमें ध्यान रखना है, या फिर आप कॉमन भी ले सकते हैं। देखिए एक सौ छब्बीस यहाँ पे है, एक सौ छब्बीस यहाँ पे है, तो कॉमन ले लीजिए, बीच वाली संख्या जोड़ जुड़ दी जाएगी, ब्रैकेट में आ जाएगी। तो स्टूडेंट देखिए कॉमन लेंगे एक सौ छब्बीस, ब्रैकेट में क्या बचेगा हमारे पास, पचपन प्लस पैंतालीस क्या हो गया सौ, एक सौ छब्बीस प्लस गुना सौ बारह हज़ार छः सौ। अगला देखिए स्टूडेंट्स, अड़तालीस, चालीस और पैंतालीस का लसा ज्ञात करेंगे। पहले दो का जाएगा, फिर दो का जाएगा, फिर दो का जाएगा, फिर तीन का जाएगा, फिर पाँच का जाएगा। ठीक है, जब तक कि अभाज्य संख्या नहीं आती है जब तक हम लगाते हैं, और इनको भी हम एक एक बार आगे कर सकते हैं, या फिर आप एक डायरेक्ट इनका भी गुना कर सकते हैं। इनका गुना करना है और इनका गुना करना है, क्या आ जाएगा, एक सौ बीस उत्तर आ जाएगा। अगला देखिए स्टूडेंट्स, शुभम अपने कमरे की दीवार दो बटा तीन भाग पेंट करता है, उसकी बहन माधवी उसकी सहायता करती है और एक बटा छः भाग को पेंट करती है। दोनों मिलकर कुल कितना पेंट किया जोड़ देंगे, कितना उत्तर आ जाएगा हमारा, पाँच बटा छः उत्तर आ जाएगा। अगला है, एक आयत का परिमाप तेरह सेंटीमीटर है, उसकी चौड़ाई दो सही तीन बटा चार है, तो उसकी लंबाई ज्ञात करेंगे। इसको हम पॉइंट में ज्ञात कर लेंगे, दो पॉइंट पचहत्तर आ जाएगा। आयत का परिमाप होता है स्टूडेंट्स दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, वैल्यू पुट कर देंगे। तो स्टूडेंट तेरह बराबर क्या आ जाएगा, दो, इसको हमने गुना किया एल ल से, तो दो ल प्लस दो का गुना किया दो पॉइंट पचहत्तर से पाँच पॉइंट पचास। तो स्टूडेंट्स दो ल बराबर क्या हो जाएगा, तेरह माइनस पाँच पॉइंट पचास, ल बराबर सात पॉइंट पचास बटा दो, मतलब कि तीन पॉइंट पचहत्तर सेंटीमीटर उत्तर आ जाएगा। अगला देखिए प्रश्न नंबर सत्रह, छः दो सात चार और तीन में प्रत्येक का केवल एक बार प्रयोग करते हुए पाँच अंकों की संख्या बनाई। अब सबसे बनाई सक, वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर ज्ञात करना है। सबसे बड़ी संख्या बनेगी सात छः चार तीन दो, सबसे छोटी बनेगी दो तीन चार छः सात। अंतर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, माइनस कर देंगे पाँच दो नौ छः पाँच। अगला देखिए स्टूडेंट्स, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करनी है जिससे बारह, सोलह, चौबीस और छत्तीस में भाग देने पर प्रत्येक दशा में सात शेष रहता है। तो स्टूडेंट्स देखिए दो का लगाएंगे, फिर दो का लगाएंगे, फिर दो का लगाएंगे, फिर दो का लगाएंगे, फिर तीन का लगाएंगे। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे सब अभाज्य आ गई हैं। लसा क्या आया एक सौ चौवालीस। अब स्टूडेंट सात शेष रहेगा तो जो लसा होता है उसमें सात जोड़ देंगे तो एक सौ इक्यावन आ जाएगा। तो इसमें क्या होगा, इन सभी का भाग देने पर हमेशा सात शेष रहेगा, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, एक सौ इक्यावन हमारा उत्तर हो जाएगा। इस तरह से निकालना है। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा कक्षा छः का गणित का पेपर। इसी प्रकार अन्य पेपर देखने के लिए जुड़ रही चैनल से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।